एगाई शोबेति और गाईज आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ बाइक के इंजन के बारे में अगर आप बाइक इंजन के रिपैरिंग सीथना चाहते हैं और उसके बारे में जानना चाहते हैं इंजन के किस पार्ट को क्या गहते हैं तो आज इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि बाइक के इंजन के अंदर कौन-कौन से पार्ट लगे होते हैं वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक बात कहना चाहूंगा कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज वो जो लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है उसको दबा दीजिए और उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीज इससे अगर मैं अगली बार वीडियो डालूँगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी तो चलिए अब हम शुरू करते हैं जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने एक डाइगराम बना है आप लोगों के लिए ज्यादा अच्छी ड्रॉइंग तो नहीं है मेरी लेकि यहाँ पर आप देख सकते हैं इनलेट वाल है जब इनलेट वाल खुलता है और तो इनलेट पोर्ट से फ्यूल और हवा का मिखशार अंदर आता है उसके बाद स्पार्क प्लक से स्पार्क किया जाता है जो पिस्टन को नीचे खीज देता है जिससे जो धमाका होता है वाल्व होता है और उसके बाद यहां पर स्पार्क प्लग लगा होता है एक एक्जास्ट वाल्व होता है यहां पर जो इस सिलेंडर का जो बाहरी हिस्सा होता है वहां पर कूलिंग फिंस लगी होती है जिसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है अल्रेडी मैं उसका लि दिख लेजेगा कि यह कूलिंग फिंग्स क्यों लगी होती है और इनका काम क्या हो मतलब यह कैसे काम करती है तो यही होता है सिलेंडर सिलेंडर के अंदर होता है पिस्टन अब पिस्टन के अंदर जहां पर आप उपरी हिस्से पर कुछ रिंक्स बनी होती जो उनको पिस्टन के दोरा और उसके बाद यहां पर crank soft होती है जो crank crank और piston के दोरा जो rotatory नो जो reciprocating motion आती हैं उसको rotatory motion में convert करती है यि यह TDC और BDC का मतलब होता top dead center और bottom dead center तो इन ही के बीच कि जो दुरी होती है वही engine का volume यानि कि जो CC में हम लोग bikes वगारा या कार वगेरा के जो इंजिन नापते हैं CC में इंजिन तो इन्हीं के बीच की दूरी होती है उसी को CC कहते हैं यहाँ पर यह पिस्टन देख सकते हैं और यही सिंपल सा डिजाइन है आप लोगों को बहुत सारे लोगों को पहले सही पता रहा होगा लेकिन मैंने सुचा कि पहले बता देते हैं शुरुआत करने के लिए चलिए अगर यह वीडियो आपको पसंद आओ तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा